हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Standard 10th Maths 1 Algebra का चैप्टर नंबर 6, जिसका नाम है Statistics. इसको हम स्टैट्स भी बोलते हैं। इसके Lecture 1 में मैंने आपको Practice Set 6.1 का फर्स्ट क्वेश्चन कराया था तीन अलग-अलग मेथड से, Direct Method, Assumed Mean Method and Step Deviation Method. अगर आपने वो Lecture नहीं देखा है तो अभी के अभी जाके देख लीजिए, क्योंकि इस Lecture में हम फटाफट से जो बाकी क्वेश्चंस हैं वो करेंगे और जो मेथड क्वेश्चन में पूछा गया है सिर्फ वही मेथड से करेंगे। ठीक है, मैंने पहले Lecture में बहुत ज्यादा डिटेल से फर्स्ट वाला आपको बता दिया है ताकि आपको आगे के क्वेश्चंस में डिफिकल्टी ना आए। नहीं देखा है तो यहाँ पे लिंक आएगा, उस पर क्लिक कीजिए, आपको लाइन वाइज सारे वीडियोस मिल जाएंगे। चलो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 3 से, जो Direct Method का एक क्वेश्चन है। ठीक है, सेकंड वाला Assumed Mean का है, तो हम लोग सेकंड एंड फोर्थ साथ में करेंगे। पहले थर्ड वाला करेंगे because of Direct Method से। थर्ड क्वेश्चन में दिया है, a milk centre sold milk to 50 customers. 50 customer है, उसको मिल्क सेंटर ने मिल्क बेचा। The table below gives the number of customers and the milk they purchased. ये मिल्क सोल्ड कितना है, 1 टू 2 लीटर्स, 2 टू 3 लीटर्स, 3 टू 4 लीटर्स ऐसे दिया हुआ है। एंड नंबर ऑफ कस्टमर्स दिए हुए हैं 17, 13, 10, 7, 3। ये 7 कस्टमर्स ऐसे हैं जो 4 से 5 लीटर मिल्क खरीदते हैं। 13 कस्टमर्स ऐसे हैं जो 2 से 3 लीटर्स मिल्क खरीदते हैं। तो ये चीज का हम लोगों को Mean निकालना है बाय Direct Mean Method. ठीक है, तो ये कैसे कैलकुलेट करेंगे हम लोग? तो हम लोग बनाएंगे इसका फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। नाम सुन के डरो मत, वो टेबल को फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल ही बोलते हैं। तो यहाँ पे पूछा है Direct Method, तो हमको पता है Direct Method मतलब द्रविड़, द्रविड़ 4 नंबर पे आता है तो 4 कॉलम्स। ठीक है, राहुल द्रविड़। और यहाँ पे कितने देखो रोज कितने, 1 2 कॉलम्स ना, 3 4 5 6 है। तो जब हम मेन टेबल बनाएंगे उसमें हम 7 रोज बनाएंगे। क्यों? Because यहाँ पे 2 3 4 5 6 ये तो आएगा ही, और लास्ट वाला जो रो आएगा वो टोटल का आएगा। ठीक है, और कॉलम्स कितने होंगे हमारे टेबल में? Direct Method में 4 कॉलम्स होते हैं, वो 4 ही आएंगे। ठीक है, तो फटाफट से टेबल बनाओ। तो यहाँ देख लो, 1 2 3 4, 4 कॉलम और रोज कितने, 1 2 3 4 5 6 7। जितने कॉलम्स क्वेश्चन में दिए थे उससे एक ज्यादा, because last वाला टोटल का आएगा। सबसे पहला कॉलम क्या होगा? सबसे पहला कॉलम होगा क्लास का, करेक्ट। और यहाँ पे क्लास क्या है? मिल्क सोल्ड, जो क्वेश्चन में दिया हुआ है। मिल्क कितना होता है, सोल्ड कैसे होता है? लीटर्स में, तो लीटर्स आ जाएगा। और सेकंड लास्ट कॉलम क्या आएगा? सेकंड लास्ट कॉलम आएगा फ्रीक्वेंसी का। यहाँ पे फ्रीक्वेंसी क्या है? नंबर ऑफ कस्टमर्स। और फ्रीक्वेंसी हम लोग कौन से लेटर से डिनोट करते हैं? एफ आई। ठीक है, तो ये दो चीजें तो क्वेश्चन में आपको फ्री में दी गई है, सीधा यहाँ पे आपको कॉपी करनी है। और क्या आएगा ये कॉलम्स में, यहाँ पे क्या आएगा और यहाँ पे क्या आएगा? यहाँ पे हम लोग कैलकुलेट करेंगे क्लास मार्क, और क्लास मार्क को हम लोग एक्स आई से डिनोट करते हैं। और ये लास्ट वाला कॉलम हमेशा ये दोनों का प्रोडक्ट होता है, तो हम लोग उसमें लिख देंगे क्लास मार्क इंटू फ्रीक्वेंसी या फ्रीक्वेंसी इंटू क्लास मार्क। और ये क्या क्या है देखो, फ्रीक्वेंसी मतलब एफ आई और क्लास मार्क मतलब एक्स आई, तो F I into X I.
ठीक है, ये डेटा भर दिया। अब ये आपके पास क्वेश्चन में दिया हुआ है, देखो पहला वाला जो रो है वो, तो वो क्या आ जाएगा आपको मिलेगा वन टू टू, फिर two two three, three two four, four two five, five two six. सीधा कॉपी करना है क्वेश्चन में से। फ्रीक्वेंसी में क्या करना है, जो फ्रीक्वेंसी क्वेश्चन में दिया है वन और टू के सामने क्या दिया है सेवनटीन, फिर दिया है थर्टीन, फिर दिया है टेन, फिर दिया है सेवन, फिर दिया है थ्री। ठीक है, तो ये जो फ्री में काम मिल रहा था वो हमने ऑलरेडी कर लिया है। अब क्या करना है, अब ये चीज कैलकुलेट करनी है और एक बार आपको ये मिल गया तो ये आपको इस दोनों का प्रोडक्ट करके मिल जाएगा। तो ये कैसे निकालते हैं, क्लास मार्क क्या होता है, ये lower limit plus upper limit, जो भी क्लास दी गई है वो lower limit plus upper limit add करने का और दोनों को टू से डिवाइड कर देने का। ठीक है, जो भी ऐड करके आया, वन प्लस टू होता है थ्री, थ्री डिवाइड बाई टू क्या होगा, थ्री डिवाइड बाई टू अगर नहीं आता है तो चेक करने का, टू वन ज़ा टू, वन डेसिमल जीरो, टू फाइव ज़ा टेन, तो आ गया वन पॉइंट फाइव। तो क्लास मार्क आपका आ जाएगा वन पॉइंट फाइव, है ना। सिमिलरली यहाँ पे क्या आएगा class mark, two plus three divide by two, तो two plus three divide by two होगा फाइव डिवाइड बाई टू, फाइव को टू से डिवाइड करेंगे तो आपको आएगा डेसिमल जीरो, टू फाइव ज़ा टेन, तो टू पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे लिख देने का टू पॉइंट फाइव, दिख रहा है वन और टू के बीच में वन पॉइंट फाइव, टू और थ्री के बीच में टू पॉइंट फाइव, थ्री और फोर के बीच में क्या आएगा थ्री पॉइंट फाइव, दिख रहा है one point five, two point five, three point five, ऐसे यहाँ पे क्या आएगा फोर पॉइंट फाइव, फिर फाइव पॉइंट फाइव। ये तो आपने भर दिया क्लास मार्क। ठीक है, अब ये तो बहुत ईजी है कैलकुलेट करना, this is nothing but frequency into class mark या फिर एफ आई इंटू एक्स आई। इसको और इसको मल्टीप्लाई करो, सेवनटीन इंटू वन पॉइंट फाइव क्या आएगा, यहाँ पे चेक कर लो, सेवनटीन इंटू वन पॉइंट फाइव करना है, राइट। तो फाइव सेवन ज़ार थर्टी फाइव, फाइव वन ज़ार फाइव प्लस थ्री एट, ये गया वन सेवन ज़ार सेवन, वन वन ज़ार वन, तो आ गया five, eight plus seven fifteen, one और ये हो गया टू, तो डेसिमल आ गया ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव। ऐसे करके इसको और इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ पे क्या आएगा, इसको और इसको करके तो बहुत इजीली थर्टी फाइव, देखो टेन से मल्टीप्लीकेशन बहुत ईजी होता है, वैसे यहाँ पे दोनों का मल्टीप्लीकेशन आपको लिखना पड़ेगा। जब मैं फेयर में लिखाऊंगा तब आपको ये कैलकुलेशन सारे राइट साइड में करके दे दूंगा, लेकिन ये सिर्फ इसका और इसका प्रोडक्ट है। चेक करें कि आपको मल्टीप्लीकेशन आता है कि नहीं। तो इधर क्या क्या वैल्यूज आएंगी, ऐसे आ जाएगी सारी वैल्यूज। ये कैलकुलेशन मैं आपको दे दूंगा, दो मैंने आपको करके बता दिया कैलकुलेशन। अब लास्ट वाला जो रो बचा वो क्या है, यहाँ पे आ जाएगा टोटल, यहाँ पे क्या आएगा बताओ, ये सारी फ्रीक्वेंसी का सम, मतलब एफ आई का समेशन। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा समेशन एफ आई, उसको एन भी बोलते हैं। और यहाँ पे क्या आएगा, ये सारे प्रोडक्ट्स का सम, प्रोडक्ट्स क्या है एफ आई एक्स आई, तो उसके आगे समेशन आ जाएगा नीचे। ठीक है, क्योंकि ये सारों का सम है ना। अब इसकी वैल्यू क्या आती है देखो, seven plus three ten, ten plus ten twenty, twenty plus thirteen आ जाएगा थर्टी थ्री, थर्टी प्लस सेवनटीन आएगा सेवन और टेन मतलब फिफ्टी। फिफ्टी कस्टमर्स थे ना, तो टोटल करके फिफ्टी आना चाहिए ना, तो यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टी। अब इसको टोटल करके देखो, देखो ये पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव ये नीचे करके देखते हैं। ठीक है, फाइव फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, तो इधर आ गया zero two, five plus two seven plus two nine plus five, Fourteen plus one fifteen plus six twenty one, तो वन और two carry, two plus two four plus three seven plus three ten, thirteen plus one fourteen, तो आपका हो गया वन फोर वन, और यहाँ पे डेसिमल आएगा ना तो वन फोर्टी वन आएगा, तो ये आपको मिल गया वन फोर्टी वन। एकदम सिंपल है। अब आपको कैलकुलेट करने बोला है Mean, ये तो आपने सिर्फ टेबल बनाया है Direct Method का, इतना सा करके आओगे तो फुल मार्क्स नहीं मिलेंगे। Mean कैसे कैलकुलेट करेंगे, हमको पता है कि हमको कोई भी टेबल बनाए this upon this लेना होता है, ठीक है। अब दिख रहा है जब मैं this upon this लूंगा, ठीक है, तो क्या आएगा देखो यहाँ पे, ये F I F I cancel होने का इमेजिन कर तो बच्चे का सिर्फ एक्स आई, मतलब ये जो आएगा वो होगा एक्स बार, ठीक है। तो Mean का फॉर्मूला क्या आ जाएगा यहाँ पे, Mean का फॉर्मूला आ जाएगा X bar equal to summation F I X I upon summation F I. Imagine करो देखो ये और ये कट हो रहे हैं तो बचेगा एक्स आई मतलब ये एक्स बार, ठीक है, और इसका वैल्यू है 141, इसका वैल्यू है 50, तो यहाँ पे डाल दिया 141 अपॉन 50। इसको डिवाइड करेंगे, बहुत ही ईजी डिवीजन है ये, देख लो यहाँ पे 141 डिवाइड बाय 50, तो 5 से डिवाइड करते हैं, 50 का टेबल थोड़ा डिफिकल्ट होगा ना, सेम ही आने वाला है, लास्ट में एक डेसिमल शिफ्ट कर देंगे तो आएगा फाइव टू ज़ार टेन, फिर ये बचा फोर वन, फाइव एट ज़ार फोर्टी, फिर बचा one decimal zero, five two ज़ार टेन जीरो। तो फाइव से डिवाइड किया तो ट्वेंटी एट पॉइंट टू आया, लेकिन हमको फिफ्टी से डिवाइड करना है, ठीक है, एक और जीरो नीचे आ रहा है तो डेसिमल एक शिफ्ट हो जाएगा यहाँ पे। तो रफ में डिवीजन क्या आ रहा था ट्वेंटी एट पॉइंट टू, लेकिन आप फिफ्टी से डिवाइड कर रहे हो, मैंने फाइव से डिवाइड किया तो एक जीरो और आएगा ना, तो ट्वेंटी एट पॉइंट टू में डेसिमल इधर शिफ्ट हो जाएगा, तो आ जाएगा आंसर टू पॉइंट एट टू। तो यहाँ पे आंसर लिख दो टू पॉइंट एट टू। अब ये किस चीज का Mean निकाला है, मिल्क का ना, मतलब ये two point eight two litres milk ले रहे हैं कस्टमर्स ऑन एन एवरेज, तो हम लोग लिखेंगे the mean of the milk sold is two point eight two litres. हो गया खत्म, है ना, एकदम टाइम पास क्वेश्चन। इसमें सब कुछ बहुत सिंपल था, सबसे ट्रिकी पार्ट था ये मल्टीप्लिकेशन कि रफ वर्क में आपको चलो three point five into ten तो थर्टी फाइव डायरेक्टली लिख सकते हो, लेकिन ये चार प्रोडक्ट्स, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये आपको रफ में कैलकुलेट करना ही पड़ेगा और उसमें टाइम जाएगा, लेकिन वो छोड़ के बाकी तो ये क्वेश्चन में कुछ है ही नहीं, एकदम इजीली हो रहा है। सेम स्टेप्स फॉलो कर रहे हैं जो हम लोग ने फर्स्ट क्वेश्चन में डायरेक्ट Mean मेथड में किए थे, है ना, आया समझ में? चलो रफ वर्क भी बताता हूं आपको फेयर में, फिर कॉपी कर लेना। तो ऐसे आएगा पूरा सोल्यूशन, ठीक है। मैंने यहाँ पे रफ वर्क भी बता दिया आपको, वन पॉइंट फाइव इंटू सेवनटीन देखो यहाँ पे किया है, टू पॉइंट फाइव इंटू थर्टीन यहाँ पे किया हुआ है, फिर थ्री पॉइंट फाइव इंटू टेन तो करना नहीं है रफ वर्क में, पता है कि टेन से मल्टीप्लाई हो तो डेसिमल पॉइंट एक शिफ्ट हो जाएगा आगे, थर्टी फाइव बन जाएगा। जब टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक शिफ्ट होगा, जीरो है ना यहाँ पे, अगर ये डिवीजन होता तो decimal point left side shift होता, ठीक है। फिर फोर पॉइंट फाइव इंटू सेवन यहाँ पे कर दिया है, फाइव पॉइंट फाइव इंटू थ्री हमने यहाँ पे किया हुआ है, ठीक है। बाकी तो एकदम सिंपल है। One forty one divide by five तो मैंने आपको ऑलरेडी कैलकुलेशन करके बता दिया था। वीडियो पॉज करो, फटाफट से कॉपी करो।
डन। अब करते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में एक टेबल दिया हुआ है और बोला है Assumed Mean Method से करो। टेबल में क्या दिया है? The toll paid by drivers and the number of vehicles is shown. Toll कितना पे कर रहे हैं? 300 टू 480 व्हीकल्स पे कर रहे हैं। देखो नंबर ऑफ व्हीकल्स 400 टू 500 टोल कितने लोग पे कर रहे हैं? 110 पे कर रहे हैं। आप इमेजिन कर लो मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे पे जहां पे एग्जिट करते वो हिसाब से टोल होता है ना, तो 300 से 400 रुपए 80 लोग पे कर रहे हैं। वैसे ही 700 टू 800 जो पूरा हाईवे यूज करे वैसे 40 लोग हैं, वो 40 पे कर रहे हैं। तो अभी ये क्यों पूछ रहे हैं आप लोग को Mean ऑफ द टोल? क्योंकि ये ऐसा टेबल बना के ये असली में भी यूज होता है, ठीक है, कि अगर कोई ऑफिसर है या कोई बड़ा मिनिस्टर है उसको जानना है कि ये हाईवे पे हमको और लेन्स लगानी चाहिए, टोल कलेक्ट करने के लिए और ज्यादा इसमें फास्टैग होनी चाहिए और ज्यादा लेन्स होनी चाहिए ताकि ट्रैफिक ना हो। तो बोलेगा यार ये खर्चा करे उसके पहले हम ये तो जान ले कि एवरेज टोल कितना भर रहे हैं लोग। अगर एवरेज टोल सही आ रहा है, नंबर ऑफ व्हीकल ज्यादा है, उस बेसिस पे डिसाइड होता है कि ये हाईवे को और बढ़ाना चाहिए नहीं बढ़ाना चाहिए। 4 लेन्स हैं वहां पे टोल कलेक्ट करने के लिए, उसकी जगह 8 होनी चाहिए, ठीक है। तो ये जो हम यूज करेंगे ना बना के, ये एक्चुअल डिसीजन मेकिंग में यूज होता है। तो यहाँ पे पूछा है find the mean of the toll. ये जो टोल कलेक्ट हुआ ना उसका Mean निकालना है। कौन से मेथड से? Assumed Mean Method से। तो हमको पता है Assumed Mean Method मतलब मोहम्मद अजरुद्दीन, 5 नंबर बैट्समैन, 5 कॉलम, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कितने कॉलम है यहाँ, ये कॉलम 1 2 3 4 5 6, मतलब रोज कितने बनेंगे? रोज बनेंगे 7, एक एक्स्ट्रा रो बनेगा ना टोटल का। कॉलम्स तो हमको पता है कि Assumed Mean Method में आंसर में 5 ही कॉलम आने वाले हैं। तो बनाते हैं कॉलम। तो यहाँ देख लो मैंने 5 कॉलम बना लिए, ठीक है, और रोज देखो 1 2 3 4 5 6 7, ये लास्ट वाला टोटल के लिए बना है। क्लास आपको क्वेश्चन में दिया है, क्लास और फ्रीक्वेंसी। क्लास क्या है? टोल जो कलेक्ट हो रहा है, और फ्रीक्वेंसी क्या है? Number of vehicles. फ्रीक्वेंसी हम लोग एफ आई से इंडिकेट करते हैं। ये क्लास पूरा जो टेबल में दिया था कॉपी कर लिया, फ्रीक्वेंसी दे गया था वो कॉपी कर लिया। तो 2 कॉलम तो ऑलरेडी क्वेश्चन में ही दिए थे वो भर लिए। तीसरा कॉलम यहाँ पे क्या आएगा? क्लास के बाद क्या आता है? क्लास मार्क, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्लास मार्क लिख दिया। क्लास मार्क को किससे डिनोट करते हैं? एक्स आई से। तो एक्स आई से डिनोट किया। कैलकुलेट कैसे करते हैं? Lower limit plus upper limit divide by 2। तो यहाँ पे आएगा 300 प्लस 400 डिवाइड बाय 2। कितना होता है देखो, 300 प्लस 400 डिवाइड बाय 2 मतलब 700 डिवाइड बाय 2, 2 वन जार 2 थ्री जार 6, 1 रिमाइंडर, 2 फाइव जार 10, 2 जीरो जार 0, 350 आ गया। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा 350। वैसे ही 400 प्लस 500 डिवाइड बाय 2 करूंगा तो उसके बीच में क्या आ जाएगा? मुझे मिल जाएगा 450। 500 प्लस 600 वाला आ जाएगा 550, ये आ जाएगा 650, ये आ जाएगा 750। Assumed Mean Method में हम क्या करते थे, हम लोग बीच में जो वैल्यू है देख लो यहाँ पे 1 2 3 4 5, तो ये थर्ड वैल्यू है ना, उसके नीचे दो वैल्यूज है, उसके ऊपर दो वैल्यू, तो ये बीच वाला वैल्यू है, इसको हम लोग अज्यूम कर लेते थे।
ए, ठीक है। अब जैसे ही आपने इसको ए लिया उसके बाद ये कॉलम आपका इजी हो जाएगा। ये कॉलम में हम क्या प्लॉट करते थे, डी आई, दूरी, हर एक नंबर की दूरी ए से। तो यहाँ पे देखो अगर मुझे ये फाइंड करना है तो पहले मैं कॉलम का नाम लिखूंगा डी आई, और डी आई की वैल्यू क्या होगी, ये जो भी क्लास मार्क है एक्स आई माइनस ये ए जो हमने अज्यूम किया है, ठीक है। तो ये केस में ए कितना है 550, तो इसमें मैं नीचे लिख देता हूं equal to X I minus A के जगह पे आ जाएगा 550। अभी हर एक जगह यहाँ पे क्या आएगा, एक्स आई क्या है यहाँ पे, एक्स आई है 350, तो आ जाएगा 350 माइनस 550, कितना आएगा देखो 350 माइनस 550, छोटा नंबर माइनस बड़ा नंबर, मतलब आंसर नेगेटिव आएगा, और 550 में से आप 350 निकालोगे तो आपको 200 मिलेगा, तो माइनस 200 आएगा इसका आंसर। वैसे ही 450 माइनस 550, ठीक है, 450 माइनस 550 आएगा माइनस 100। फिर यहाँ पे क्या आएगा 550 माइनस 550, हर एक नंबर में से 550 माइनस करना है। जब यहां से 550 माइनस करोगे तो क्या आएगा 550 माइनस 550 0। फिर इसमें से 550 माइनस करेंगे तो 650 में से 550 निकलेगा तो बचेगा 100, 750 में से 550 निकलेगा तो बचेगा 200, ठीक है। तो ये आपने निकाल ली दूरी। अब दूरी निकल गई, फ्रीक्वेंसी आपने ऑलरेडी लिखी है, लास्ट वाला कॉलम हमेशा उसके पहले दो कॉलम का मल्टीप्लीकेशन होता है। इसको देख के कंफ्यूज मत हो, ये आपके लिए फॉर्मूला लिखा है, यहाँ पे खाली डी आई लिखोगे तो भी चलेगा। ये लास्ट वाला कॉलम क्या आएगा, F I into D I, ये डी आई है ना पूरा वैल्यू, ये तो फॉर्मूला लिखा है मैंने उसका। तो यहाँ पे F I into D I आप यहाँ पे लिख सकते हो फ्रीक्वेंसी इंटू डिविएशन, डी मतलब डिविएशन होता है, दूरी मत लिख के आना, दूरी आपके समझने के लिए बोलता हूं मैं। नीचे आ जाएगा F I D I, okay. Multiply करो इसको और इसको, देखो यहाँ पे प्लस यहाँ पे माइनस, तो मल्टीप्लाई करके माइनस आएगा आंसर। एट टू जार सिक्सटीन और दो और तीन, तीन जीरो आएंगे सिक्सटीन के बाद, तो 16,000। यहाँ पे भी देख लो माइनस इंटू प्लस आंसर आएगा माइनस, एंड इलेवन इंटू वन आ जाएगा इलेवन, और उसके साथ दो और एक तीन जीरो, मतलब 11,000। 120 को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो 1200 आएगा क्या, जीरो आएगा। जीरो को किससे मल्टीप्लाई करो आंसर जीरो। सेवन वन जार सेवन, साथ में दो और एक तीन जीरो, ठीक है। फिर फोर टू जार एट और दो और एक तीन जीरो। अब नेक्स्ट स्टेप में इन सब का सम यहाँ पे लिखेंगे, उसको क्या लिखते हैं, एन या फिर summation F I. F I का सम है ना, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया N equal to summation F I, इन सब का टोटल करेंगे और यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिख देंगे summation F I D I और सबका सम निकालेंगे। ये वाले कॉलम में हम लोग ये सबका सम निकालेंगे, करेक्ट। तो यहाँ पे summation F I D I आ गया। फिर यहाँ पे क्या लिख देंगे, टोटल, और ये तो टोटल यहाँ पे नहीं करते तो वहां पे सिर्फ डैश डाल दिया, ठीक है। आपको डैश यहाँ पे डालना है तो भी डाल सकते हो, ये नहीं डालोगे तो भी चलेगा। अब यहाँ पे समेशन करो, मैंने सबको थोड़ा सा मूव कर दिया ताकि लाइन वाइज हो जाए। देखो यहाँ पे सब जीरो है तो इधर जीरो आएगा, eight plus one nine plus two eleven plus seven eighteen plus four twenty two, फिर two plus one three plus one four, तो यहाँ पे आपको आ जाएगा 420।
ठीक है। अब इसको कैसे करेंगे सम, ये तो 420 आ जाएगा, करेक्ट। इसको करने के लिए सारों को ऐड करने के पहले आप ये दो नेगेटिव को ऐड कर दो और ये दो पॉजिटिव को ऐड करो, क्योंकि जीरो तो आएगा नहीं एडिशन में, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये दोनों को, दोनों नेगेटिव है, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, six plus one seven, one plus one two, तो ये आ जाएगा आपको minus twenty seven thousand, correct. और यहाँ पे एट प्लस सेवन हो जाएगा फिफ्टीन, तो ये आ जाएगा fifteen thousand, minus twenty seven thousand plus fifteen thousand. छोटा नंबर यहाँ पे पॉजिटिव है और बड़ा नंबर नेगेटिव है, तो आंसर नेगेटिव आने वाला है। तो 27 माइनस 15 जब करोगे तो आपको आएगा 12, लेकिन आंसर आएगा नेगेटिव माइनस सात में तीन जीरो, तो ये आ जाएगा माइनस ट्वेल्व थाउजेंड। तो ये आया आपको 420 और ये आया माइनस ट्वेल्व थाउजेंड। लिख दो फटाफट से। अब इसके बाद तो काफी सिंपल है, हम लोग दिस अपॉन दिस लेंगे, राइट। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया दिस अपॉन दिस। अब इसका वैल्यू क्या आएगा यहाँ पे, इमेजिन करो summation F I summation F I cancel हो रहा है, याद रखना कैंसिल होता नहीं है, मैं इमेजिन करने बोल रहा हूँ। कैंसिल होगा तो क्या बचेगा, डी आई, मतलब ये जो वैल्यू आई वो क्या होगी, डी बार, ठीक है। उसने एक्स बार पूछा था Mean, हम डी बार निकाल रहे हैं, मतलब अपना आंसर यहाँ पे खत्म नहीं होने वाला। Equal to summation F I D I है minus twelve thousand, summation F I है फोर ट्वेंटी, तो यहाँ पे लिख दिया समेशन के जगह पे माइनस ट्वेल्व थाउजेंड और यहाँ पे फोर ट्वेंटी। इसको डिवाइड करते हैं रफ वर्क में, देख लो यहाँ पे। अब इसको डिवाइड करने के लिए ये जीरो और जीरो कट हो जाएगा, करेक्ट। ये हो जाएगा टू ट्वेंटी वन जार और ये हो जाएगा टू सिक्स जार, टू जीरो जार, जीरो जार, थ्री सेवन जार और ये हो जाएगा थ्री टू हंड्रेड जार, ठीक है। तो टू हंड्रेड अपॉन सेवन, तो उसको मैं डिवाइड कर सकता हूँ यहाँ पे टू हंड्रेड अपॉन सेवन को, देख लो यहाँ पे पूरा मैंने आपको डिवाइड करके बताया हुआ है, काफी सिंपल है, इसलिए मैं ये एक्सप्लेन नहीं कर रहा, बट आपके लिए रफ वर्क में रखा हुआ है। तो इसका आंसर आ रहा है twenty eight point five seven one. ये वन है तो वन को फ्री में भगा सकते हैं बिकॉज ऑफ फाइव से छोटा है, तो ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव सेवन में सीधा लिख सकता हूँ। यहाँ पे मैंने कुछ भी जीरो इग्नोर नहीं किया है, जो कट करके आया वही मैंने यहाँ पे डिवीजन करके बताया। आप आपके यहाँ पे कट करके लिख देना ताकि दिख जाए, अगर मैं यहाँ पे कट करूंगा तो आपको समझ में नहीं आएगा पीछे नंबर क्या है। तो इसका आंसर आएगा minus twenty eight point five seven. अब ये आ गया, मुझे डी बार मिल गया, डी बार उसने पूछा नहीं है। डी क्या थी, डी वॉज द दूरी फ्रॉम Assumed Mean. तो जब मैं एक्स बार निकालूंगा तो Assumed Mean में वो दूरी ऐड कर दूंगा, तो Mean एक्स बार का फॉर्मूला क्या आएगा, Assumed Mean प्लस वो जो एवरेज दूरी हमने निकाली है। ए की वैल्यू तो हमने ली है 550, तो उसके जगह पे सब्स्टिट्यूट कर दिया 550, और डी बार हमारा है minus twenty eight point five seven, यहाँ पे प्लस था ना तो ब्रैकेट डाल दो, यहाँ पे ब्रैकेट डाल के minus twenty eight point five seven डाल दिया। नेक्स्ट स्टेप में ये 550 ऐसे ही रहेगा, ये प्लस इंटू माइनस बन जाएगा minus twenty eight point five seven. अब इसको सॉल्व करो, five fifty minus twenty eight point five seven, यहाँ पे साइड में 550 को five fifty point zero zero लिखना और फिर नीचे minus twenty eight point five seven, decimal के नीचे डेसिमल डालना, सॉल्व करोगे तो आएगा five twenty one point four three. ये क्या था भाई अपना, ये था अपना टोल, करेक्ट। ये देख लो यहाँ पे टोल का था ना क्लास, तो इसका आंसर क्या लिखेंगे हम लोग, फाइनल आंसर लिखेंगे the mean of the toll paid by the drivers is rupees five twenty one point four three. चाहिए तो यहाँ पे भी रुपीज लिख दो, कोई उसमें रॉन्ग नहीं मिलने वाला आपको, ठीक है। आर एस लिख दो, रुपीज लिख दो, कोई इशू नहीं है, बट यूनिट लिखना है, अगर यूनिट नहीं लिखोगे तो मार्क्स कट हो जाएंगे, ठीक है। तो ये हमने Assumed Mean Method से ये पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर दिया, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं था because ये सब कुछ मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन में एक्सप्लेन किया हुआ है। आपको सिर्फ number of columns, number of rows पता करना है। ये फॉर्मूले से, ये तो हमको पता है this upon this आता है, उसके बेसिस पे क्या कैंसिल होगा उसके हिसाब से मैं ये लिख लेता हूँ, फिर Mean निकालते हैं अगर उसने Mean पूछा है तो, करेक्ट। चलो वीडियो पॉज करो और फटाफट से ये कॉपी करो। कॉपी कर रहे हो ना तब भी मैं एडवाइस करूंगा ये टेबल खुद से बनाओ, बहुत चांस है कि आपकी मिस्टेक होगी, कैंसिलेशन होंगे। अभी सारी मिस्टेक्स कर लो, एग्जाम में जाके नहीं करनी है मिस्टेक्स, और डाउट नहीं आना चाहिए, इसलिए कैलकुलेशन जब करो पूरे कॉन्सेंट्रेशन के साथ। एग्जाम में पीछे वाला दोस्त पूछ रहा है अरे इसका क्या लिखूं, तब ध्यान मत देना Statistics के वक्त, क्योंकि नजर हटी दुर्घटना घटी। चलो फटाफट से कॉपी करो, इसको जूम कर देता हूं, ये ऊपर वाला पार्ट है, कर लिया पॉज करके कॉपी, और ये उसके नीचे वाला पार्ट है। डन। अब आते हैं फोर्थ वाले में। फोर्थ में दिया है frequency distribution table for the production of oranges of some farm owners is given below. Find the mean production of oranges by assumed mean method. Assumed mean से मैंने दो क्वेश्चंस करा लिए, एक आपको पहला वाला कराया था और अभी सेकंड वाला भी कराया, तो फोर्थ वाला मैं कराऊंगा, लेकिन पहले वीडियो पॉज करके आपको ट्राई करना है। बहुत ही इजी है, सिर्फ कैलकुलेशंस चेंज होने वाले हैं, बाकी कुछ चेंज नहीं होने वाला। वहां पे टोल था, यहाँ पे ऑरेंज है, हमको क्या फर्क पड़ता है, ना टोल भरना पड़ा था ना ऑरेंज खाने मिल रहा है, सिर्फ लिखना है। तो चलो फटाफट से फोर्थ का टेबल बनाओ और मुझे आंसर चाहिए। हर एक बच्चे ने खुद से सॉल्व करना है, ऐसे बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि अभी खाली वीडियो देख लेता हूँ, ये तो बहुत ईजी है, बाद में देख लूंगा, बाद में सॉल्व कर लूंगा। बाद में गया वो गया, ठीक है, फिर होने नहीं वाला, याद नहीं रहने वाला। इसलिए पॉज करो और चुपचाप फोर्थ क्वेश्चन खुद से सॉल्व करो। किया ना खुद से सॉल्व, टेबल देख के स्माइल नहीं आनी चाहिए फेस पे। चलो फटाफट से करो, अगर नहीं किया अभी भी आपके पास टाइम है। जिन्होंने कर लिया देख लो यहाँ पे, पहले आप लोग एक दो तीन चार पाँच फाइव कॉलम्स बनाएंगे because ये Assumed Mean Method है, और आपने नंबर ऑफ कॉलम्स क्वेश्चन में गिने थे, उसके हिसाब से एक एक्स्ट्रा रो बनेगा जो टोटल का रो होगा। आप क्लास मार्क कैसे निकालते हैं, 25 टू 30 क्लास है तो 25 प्लस 30 डिवाइड बाय 2, वो आ जाएगा 55 डिवाइड बाय 2, डिवाइड करो टू वन जार टू टू जार फोर, वन बचा टू सेवन जार फोर्टीन, फिर वन और जीरो तो टू फाइव जार टेन, तो आएगा 27.5। वैसे ही 30 और 35 का निकालेंगे, 35 40 का निकालेंगे, ये सारे आपके क्लास मार्क आ जाएंगे। उसमें बीच वाला वैल्यू ये है, उसके ऊपर दो है, नीचे दो है, मतलब ये एग्जैक्ट बीच में है। ऐसा सोचो पांच दोस्त खड़े हैं तो बीच वाला फ्रेंड कौन होगा, ये 37.5, उसको हमने ले लिया Assumed Mean. और डीआई क्या आता है कि जो भी क्लास मार्क है minus assumed mean. Assumed mean हमने 37.5 लिया तो यहाँ पे लिख दो 37.5। तो क्या करेंगे, दिस माइनस 37.5, तो क्या आ जाएगा, 27.5 छोटा है, 37.5 बड़ा है, तो आंसर आएगा माइनस, और दोनों में 10 का डिफरेंस है तो 10। फिर 32.5 माइनस 37.5 आएगा माइनस फाइव, 37.5 माइनस 37.5 0, Forty two point five minus thirty seven point five positive आएगा, plus five, forty seven point five minus thirty seven point five करोगे तो आएगा टेन। ठीक है, दिख रहा है सारा डेसिमल गायब हो गया। फिर फ्रीक्वेंसी तो क्वेश्चन में फ्री में दिया था, फटाफट टेप लो वहां से, ये लिख लिया यहाँ पे। नेक्स्ट लास्ट कॉलम तो हमको होता है फ्रीक्वेंसी इंटू डिविएशन होता है, मतलब F I into D I, तो यहाँ पे लिख दिया एफ I D I. ये देखो प्लस इंटू माइनस, तो आंसर आएगा माइनस ट्वेंटी इंटू टेन होता है two hundred, plus into minus आएगा माइनस ट्वेंटी फाइव फाइव हज़ार होता है वन ट्वेंटी फाइव, फिर फिफ्टीन इंटू जीरो होता है जीरो, फाइव इंटू टेन होता है फिफ्टी, टेन इंटू टेन होता है हंड्रेड। ये सारों को ऐड किया तो आया एटी। एंड ये सबको ऐड कैसे करते हैं, पहले इन दोनों को करो, फिर इन दोनों को करो, फिर दोनों को मिला के ऐड करो। ठीक है, तो आपको आएगा माइनस वन सेवेंटी फाइव। फिर फॉर्मूला क्या आएगा, summation F I D I upon summation F I. इधर देखो F I F I imagine करो कैंसिल होता है तो डी आई मतलब ये डी बार का फॉर्मूला है, सब्स्टिट्यूट करो minus one seventy five upon eighty. मैं क्यों बार बार बताता हूँ इमेजिन करना, क्योंकि बहुत बच्चे डायरेक्टली यहाँ पे एक्स बार लिख देते हैं। ये एक्स बार हो ही नहीं सकता because देखो इसमें एक्स ही नहीं है, और यहाँ पे एक्स हो ही नहीं सकता because ये किसका मल्टीप्लीकेशन है, एफ I D I का। आप गलती से भी यहाँ पे एफ आई और एक्स आई को मल्टीप्लाई नहीं करेंगे because मैंने स्टेप्स बताए हैं कि फोर्थ जो सेकंड लास्ट कॉलम और थर्ड लास्ट कॉलम है वही मल्टीप्लाई होगा। ठीक है, तो अगर आपने ये स्टेप्स फॉलो किए ना तो कहीं पे भी मिस्टेक करने की गुंजाइश ही नहीं है। ये डिवाइड करके मैंने आपको यहाँ पे बताया, देख लो यहाँ पे दोनों फाइव में जाता है तो आएगा फाइव वन जार फाइव, थ्री बचा फाइव सिक्स जार थर्टी, ये बचेगा फाइव थ्री जार फिफ्टीन, टू बचा फाइव फाइव जार ट्वेंटी फाइव, तो थर्टी फाइव अपॉन सिक्सटीन। ठीक है, माइनस साइन तो आएगा ही आंसर में। थर्टी फाइव डिवाइड बाय सिक्सटीन यहाँ पे मैंने आपको डिवाइड करके बता दिया तो आता है टू पॉइंट वन एट सेवन। ये सेवन है ना, तो अगर मुझे सेवन को भगाना है, सिर्फ दो डेसिमल लिखने हैं, तो सेवन बोलेगा फ्री में नहीं जाऊंगा, ये एट बन जाएगा नाइन, तो मैंने यहाँ पे लिखा टू पॉइंट वन नाइन। फिर ये क्या था, डी बार, अपने को एक्स बार पूछा है, Mean एक्स बार का फॉर्मूला है A plus D bar, assumed mean से उसकी दूरी, Mean की दूरी, ए के जगह थर्टी सेवन पॉइंट वन फाइव और डी के जगह पे माइनस टू पॉइंट वन नाइन, ये करके आता है थर्टी फाइव पॉइंट थ्री वन। अभी सब लोगों ने यहीं पे मिस्टेक होगी क्योंकि आपका आंसर मैच नहीं होगा। अगर आप टेबल देखेंगे ना ठीक से तो उसमें जो क्लास दी गई है वो थाउजेंड रुपीज में दी गई है, देख लो यहाँ पे ये थाउजेंड रुपीज में दिया गया है। ठीक है, तो ये ट्वेंटी फाइव टू थर्टी नहीं है, ये twenty five thousand to thirty thousand है, लेकिन लिखने को जगह नहीं थी, उन्होंने ट्वेंटी फाइव टू थर्टी कर दिया। तो अब हम जब फाइनल आंसर लिखेंगे तो हमको थाउजेंड रुपीज में ही लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पे जब मैं आंसर लिखूंगा थाउजेंड रुपीज यहाँ पे लिखूंगा, थाउजेंड रुपीज मतलब मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड। ठीक है, थर्टी फाइव पॉइंट थ्री वन को थाउजेंड से मल्टीप्लाई करो, डेसिमल पॉइंट तीन बार शिफ्ट होगा, एक दो, यहाँ पे कुछ नहीं है तो तीन, तो three five three one zero rupees में आंसर आएगा। फाइनल आंसर लिख देंगे, the mean of the production of oranges is rupees thirty five thousand three hundred and ten. ठीक है, बहुत लोग ऐसे बोलते हैं कि thirty five point three one thousand rupees लिखेंगे तो भी राइट मिलना चाहिए, because this is nothing but thirty five point three one thousand rupees. But मैं बोलता हूँ कि थाउजेंड रुपीज से मल्टीप्लाई करके दे दो यार, टीचर से मेहनत मत कराओ। ठीक है, ये जो सब्ट्रैक्शन है वो भी मैंने आपको यहाँ पे करके बताया, एक स्टेप मैंने कम किया, ये प्लस इंटू माइनस माइनस आ जाएगा, आप देख सकते हो खुद से वो। ठीक है, एक बार पूरा सोल्यूशन देख लो, और जिन बच्चों को यहाँ तक भी राइट आया ना, कमेंट मुझे जाके बताओ कि सर हमको ये करेक्ट आया और हमको समझ में भी आया, एक मिस्टेक नहीं की हमने, वो पढ़कर मुझे बहुत खुशी होती है, अपने लिए नहीं मेरे लिए लिख दो वहां पे जाके।
ये है ऊपर का टेबल, फटाफट से वीडियो पॉज करके कॉपी करो अगर कहीं पे मिस्टेक है आपकी तो। एकदम फेयर में करना सॉल्व, ऐसे नहीं कि रफ में हम लोग कुछ भी कचरा लिख देंगे। जैसे एग्जाम में करोगे वैसे ही करो, क्योंकि ये दो तीन बार प्रैक्टिस करने का आपके पास टाइम नहीं बचने वाला लाइफ में, बहुत कुछ पढ़ना है। ये अब भी प्रैक्टिस करके खत्म, फिर सिर्फ रिवाइज करेंगे। और ये है इसका सेकेंड पार्ट। यहाँ पे जिसने मिस्टेक की ना उसको छोड़ूंगा नहीं है मैं। मैंने बहुत बार आपको बताया कि इमेजिन करके लिखो, पहले ये लिखने का फिर ये लिखने का, ताकि मिस्टेक होने का चांस ही ना हो। टीचर को थोड़ी ना पता चलने वाला है कि आपने ये पहले लिखा कि ये पहले लिखा। डन। तो ये है इसका पूरा सोल्यूशन। फोर्थ वाला होता है यहाँ पे खत्म। फिफ्थ क्वेश्चन में दिया है, a frequency distribution of funds collected by 120 workers in a company for the drought affected people are given in the following table. इसको ड्राउट बोलते हैं, ठीक है, बट प्रोनाउंसिएशन ये इंग्लिश का लेक्चर नहीं है, मैथ्स है, इसलिए छोड़ दो। Find the mean of the funds by step deviation method. आपको कितना फंड इकट्ठा हुआ वो Step Deviation Method से फाइंड आउट करना है। Direct Method नहीं, Assumed Mean Method नहीं, Step Deviation Method ही करना पड़ेगा। स्टेप डेविएशन मतलब M S Dhoni, M S Dhoni क्या मारता है? सिक्स, तो छह कॉलम आने वाले हैं और रोज कितने आएंगे काउंट करो, वन टू थ्री फोर फाइव six, मतलब सेवन रोज आएंगे, ठीक है। तो फटाफट से एक टेबल बनाओ जिसमें सेवन कॉलम्स, सेवन कॉलम्स आएंगे क्या, सिक्स कॉलम्स और सेवन रोज आएंगे। चलो फटाफट से बना दो। तो यहाँ पे मैंने सिक्स कॉलम्स और सेवन रोज बना दिए, ठीक है। तो यहाँ पे अभी हम लोग इसमें वैल्यूज प्लॉट करेंगे। ये क्लास जो है फंड की, ये तो हमने क्वेश्चन से ही कॉपी किया है पूरा। क्लास एंड फ्रीक्वेंसी ये क्वेश्चन में दिया है। क्लास क्या है, fund in rupees and frequency है नंबर ऑफ वर्कर्स। देख लो यहाँ पे क्वेश्चन में दिया है आपको, क्लास है फंड रुपीज में और ये है नंबर ऑफ वर्कर्स। तो ये फटाफट से हम लोग ने यहाँ पे प्लॉट कर दिया। इसके बाद हम क्या निकालेंगे, क्लास मार्क। तो यहाँ पे देखो क्लास मार्क क्या आएगा, X I zero plus five hundred divide by two, zero plus five hundred मतलब फाइव हंड्रेड डिवाइड बाई टू आ जाएगा टू फिफ्टी। तो यहाँ पे लिख दो टू फिफ्टी, ठीक है। टू फिफ्टी के बाद क्या आएगा, five hundred plus thousand divide by two, कितना आता है वो सेवन फिफ्टी। फिर वैसे ही कर करके आपको सारे वैल्यूज मिल जाएंगे। मुझे पता है कि first second third fourth fifth, ये थर्ड वाला वैल्यू मैं अज्यूम Mean लेने वाला हूँ, इसलिए इसको लेफ्ट में लिखा और ए लिख दिया वहां पे। फिर ये क्या आया, फिफ्टीन हंड्रेड पर टू थाउजेंड कितना आ जाएगा, three thousand five hundred, divide by two करेंगे तो आएगा सेवनटीन फिफ्टी। इन दोनों को ऐड करके आएगा four thousand five hundred, divide by two करेंगे तो आएगा टू टू फाइव जीरो। ओके, अब नेक्स्ट क्या करेंगे हम लोग, देखो अज्यूम Mean पता चल गया, नेक्स्ट निकालेंगे दूरी। स्टेप डेविएशन में भी दूरी तो निकालनी ही पड़ती है, एक एक्स्ट्रा कॉलम आता है वो हम पहली बार भरेंगे, ठीक है। लेकिन Assumed Mean Method में जितना किया वो तो करना ही है यहाँ पे। अब क्या आ गया देखो यहाँ पे डी आई का फॉर्मूला होगा एक्स आई माइनस ए।
और यहाँ पे ए की वैल्यू है 1250, तो यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दो X I minus one two five zero. अभी हर नंबर को 1250 से माइनस करो। 250 में से 1250 निकालोगे तो नेगेटिव आएगा, छोटा माइनस बड़ा, और 250 कैंसिल होगा ना 1000, तो आपको मिलेगा माइनस वन थाउजेंड। सेवन फिफ्टी में से 1250 निकालोगे आंसर नेगेटिव आएगा माइनस फाइव हंड्रेड। 1250 में से 1250 निकालोगे तो आएगा 0। 1750 में से 1250 निकालोगे तो आंसर पहली बार पॉजिटिव आएगा और क्या बचेगा 500। फिर 2250 में से 1250 निकालोगे तो आएगा आपको 1000। गलती क्या करोगे पता है आप? आप करोगे 250 में से 750, यहाँ पे एक वैल्यू मिस्टेक कर दोगे कि 2250 में से 1250 माइनस करने के बदले 2250 में से 1750 निकाल दोगे। काफी बच्चे करेंगे। अभी आपको ऐसा लग रहा होगा अरे पागल है क्या, मैं इतना टाइम पास मिस्टेक करूंगा। आप भी करोगे क्योंकि प्रेशर होगा एग्जाम में, इसलिए ध्यान से हर बार ये एरो बनाओ, एरो ए पे ही जाना चाहिए। इमेजिन करो आप कि 2250 माइनस 1250 ही किया, और अगर आपने ये मिस्टेक किया है कि 2250 माइनस 1750, तो कमेंट्स में मुझे बताओ, रॉन्ग आएगा आंसर उससे कि आपने ये मिस्टेक किया और अब आप ये मिस्टेक नहीं करेंगे because मैंने बता दिया और आपको भी पता चल गया। तो ये Assumed Mean Method तक का जो काम था वो कर दिया। अब एक नया कॉलम बनेगा, क्या आएगा नए कॉलम का नाम? फर्स्ट क्वेश्चन में मैंने आपको कराया था यू आई, ठीक है। और यू आई का फॉर्मूला क्या था? ये जो भी डी आई है जो यहां से निकाला अपॉन जी, ये जी एक नई चीज है। क्या है जी? देख के डरना नहीं है। जी है ये ग्रुप की विड्थ। ये 0 और 500 की विड्थ कैसे निकालेंगे? अपर लिमिट में से लोअर लिमिट माइनस करेंगे। 500 माइनस 0 कितना आता है? 500। अब चेक करो, इधर भी आपको वही आएगा, 1000 माइनस 500 500, 1500 माइनस 1000 500। तो हर जगह जी क्या आएगा? 500। तो ऊपर लिखेंगे हम लोग, here we take A equal to 1250 and G equal to 500। अब डी आई तो आपको हर जगह पता ही है, जी आपको पता है 500, सब्स्टिट्यूट करो। यहाँ पे क्या आएगा? माइनस वन थाउजेंड जो डी आई है और जी है 500, क्या आ जाएगा? टू जार, तो बचा माइनस टू, तो यहाँ पे लिख दिया माइनस टू। इधर क्या आएगा? D I upon G. D I क्या है? देखो डी आई माइनस फाइव हंड्रेड और जी क्या है? 500, कट होगा, बचेगा सिर्फ माइनस वन। यहाँ पे क्या आएगा? डी आई है 0 और जी है 500। 0 को 500 से डिवाइड करोगे तो हीरो बन के ऐसे मत लिखना, 0 0 कट वन अपॉन फिफ्टी। अरे मैथ्स आपके घर में बनाया क्या? 0 डिवाइड बाय 500 करेंगे तो 0 ही आएगा, खुद के स्टेप्स इन्वेंट मत करो। फिर ये 500 और जी कितना है? 500, 500 डिवाइड बाय 500 हो जाएगा 1। यहाँ पे 1000 डिवाइड बाय 500 आ जाएगा 2। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा? अब हमारे सारे कॉलम्स हो गए, सिर्फ लास्ट वाला कॉलम बचा। लास्ट वाला column is product of second last and third last. तो F I into U I, ये सब लिखने का जरूरत नहीं है, पर ये आपको समझ में आए इसलिए मैं फॉर्मूला लिखता हूँ। यहाँ पे आप सिर्फ यू आई लिखते तो भी चलता, ठीक है। ये वाला कॉलम बन जाएगा आपका F I U I, multiply करो, ये प्लस इंटू माइनस आएगा माइनस, थर्टी फाइव टू जार आएगा सेवेंटी, तो माइनस सेवेंटी, ठीक है। यहाँ पे प्लस इंटू माइनस आएगा माइनस, ट्वेंटी एट इंटू वन आ जाएगा ट्वेंटी एट।
थर्टी टू इंटू जीरो आएगा जीरो, फिफ्टीन इंटू वन आएगा फिफ्टीन, टेन इंटू टू आएगा ट्वेंटी। नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे टोटल लिख दो और इन सब का सम करेंगे। Five plus eight thirteen plus two fifteen plus five twenty, twenty plus zero twenty, तो ये टू आएगा। Two plus three five, five plus two seven, seven plus three ten, plus one eleven, plus one twelve, तो ये आ जाएगा वन ट्वेंटी। सिमिलरली यहाँ पे कैसे करेंगे, पहले ये दोनों को ऐड करेंगे, दोनों नेगेटिव है, सेवन प्लस टू आ जाता है नाइन, तो आ जाएगा नाइन्टी एट, लेकिन नेगेटिव में। फिफ्टीन प्लस ट्वेंटी आ जाएगा थर्टी फाइव, तो minus ninety eight plus thirty five, मतलब आंसर तो नेगेटिव आने वाला है। और ninety eight minus thirty five करेंगे तो क्या आएगा, eight minus five three, nine minus three six, तो आ जाएगा आपको माइनस सिक्सटी थ्री। ओके, तो ये आ गया आपको summation F I U I, यहाँ पे आ गया समेशन एफ आई। इसके बाद तो हमको पता है दिस अपॉन दिस लेना है। मैंने आपको हमेशा बोला है पहले ये लिखने का, फिर ये किसकी वैल्यू है वो लिखना है, ठीक है। क्या आएगा नीचे, तो नीचे हम लोग लिखेंगे summation F I U I upon summation F I. अब ये किसकी वैल्यू है, ये किसका फॉर्मूला है, गलती से यहाँ पे एक्स बार मत लिख देना, डी बार मत लिख देना, क्यों? बिकॉज देखो इमेजिन करो ये दोनों कैंसिल होगा तो बचेगा सिर्फ यू आई, तो ये है फॉर्मूला यू बार का, ठीक है। अब वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, summation F I U I है माइनस सिक्सटी थ्री और समेशन एफ आई है वन ट्वेंटी, तो यहाँ पे लिख देंगे हम लोग minus sixty three point one twenty. इसको कट करो, क्या आता है देखो, ये दोनों जाएंगे थ्री के टेबल में, तो यहाँ पे जाएगा थ्री फोर जार जीरो जार और ये जाएगा थ्री टू जार वन जार, तो ट्वेंटी वन अपॉन फोर्टी माइनस, तो यहाँ पे लिख दिया minus twenty one upon forty. अब इसको डिवाइड कैसे करेंगे, जीरो को इग्नोर करो क्योंकि फोर का टेबल ईजी है, ट्वेंटी वन को फोर से डिवाइड करो, आंसर तो माइनस में आने वाला है माइनस के साथ। ट्वेंटी वन को फोर से डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा फाइव पॉइंट टू फाइव, लेकिन ट्वेंटी वन को फोर से नहीं फोर्टी से डिवाइड करना था, तो जैसे ही मैं एक जीरो नीचे एक्स्ट्रा लूंगा, जो आंसर आया है उसमें डेसिमल पॉइंट एक लेफ्ट शिफ्ट हो जाएगा, तो मुझे आंसर मिलेगा पॉइंट फाइव टू फाइव, ठीक है। अगर आपके पास बहुत टाइम है तो यहाँ पे फोर्टी लिख के ही पहले से डिवाइड करो, डायरेक्ट आंसर मिलेगा, लेकिन आपको डेसिमल पॉइंट समझ में आता है तो फोर से डिवाइड करो बिकॉज फोर का डिवीजन ईजी है। तो यहाँ पे लिख दो minus zero point five two five, ये डेसिमल पॉइंट शिफ्ट हुआ बिकॉज फोर्टी था, ठीक है। तो हमने निकाला यू बार, लेकिन उसने पूछा था एक्स बार मीन, राइट। तो हम लोग क्या बोलेंगे भाई, मीन एक्स बार का फॉर्मूला है, इसमें हम लोगों ने Assumed Mean अज्यूम किया है, तो Assumed Mean तो आएगा ही आएगा, ठीक है। प्लस क्या आएगा, डी बार मत लिख देना क्योंकि यहाँ पे डी के बाद हमने यू निकाला है, और यू कैसे आता है देखो यहाँ पे, ये यहाँ पे हम लोग डी बार कब लिखते थे, Assumed Mean Method में। तो अगर मुझे डी बार का वैल्यू चाहिए तो यहाँ पे देख लो, सपोज अज्यूम कर लो ये डी बार है, तो ये जी को उधर फेंक दो, तो क्या आ जाएगा यू आई इंटू जी और इक्वल टू डी। तो डी आई को अगर डी बार लिखा तो यू क्या बन जाएगा, यू बार. जी नहीं बनेगा जी बार बिकॉज जी एक फिक्स्ड वैल्यू है, यू और डी दोनों चेंज होते हैं। देखो ये डी की अलग अलग वैल्यूज है, ये सारी यू की अलग अलग वैल्यूज है, जी की तो एक ही वैल्यू है। तो ये जी को जब यहाँ पे फेंकोगे, इमेजिन करो डी के जगह पे क्या आ रहा है यू जी, लेकिन हम नीचे क्या लिखते हैं यहाँ पे डी बार लिखते हैं, तो डी बार के जगह पे अगर यू जी लिखा तो यू के जगह पे आएगा u bar. Okay, same formula है लेकिन एक एक्स्ट्रा लेटर आया इसलिए वो भी लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे लिख दिया यू बार जी, सब्स्टिट्यूट करो वैल्यू, ए अपना था कितना भाई 1250, तो यहाँ पे लिख दिया 1250 प्लस यू बार क्या है आपका, यू बार है आपका माइनस पॉइंट फाइव टू फाइव और जी था 500, यू बार जी मतलब u bar multiplied by g, negative है ना तो ब्रैकेट में डाल दो, यू के जगह पे minus zero point five two five, g के जगह पे 500। ये इसको मल्टीप्लाई करके देखते हैं नीचे बाद में, ये तो ऐसे का ऐसा आया, ये 525 500 दोनों को मल्टीप्लाई करके देखो, यहाँ पे मैंने दो जीरो नहीं लिया है, बाद में डाल दूंगा। Point five two five into five करूंगा तो टू पॉइंट सिक्स टू फाइव आता है, पर यहाँ पे दो एक्स्ट्रा जीरो आ रहे हैं तो ये डेसिमल मल्टीप्लाई हो रहा है देखो, तो राइट में शिफ्ट होगा तो आ जाएगा 262.5। बहुत टाइम है लाइफ में तो 500 से मल्टीप्लाई करो भाई, यहाँ पे एक्स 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 करके करोगे आप लोग, कर लो, ठीक है। और नहीं समझ में आ रहा ना ये डेसिमल वाला तो समझना शुरू कर दो, because ये आपके बहुत काम आने वाला है लाइफ में। तो यहाँ पे आ गया माइनस टू सिक्सटी टू पॉइंट फाइव। अब ये दोनों को हम लोगों ने क्या किया, ऐड कर दिया, देखो प्लस इंटू माइनस हो जाएगा माइनस, तो मैं लिख दूंगा one two five zero point zero minus two sixty two point five, minus करके मुझे आया नाइन एटी सेवन पॉइंट फाइव। तो ये अपना फाइनल आंसर, तो नीचे लिख देंगे the mean of the funds collected is rupees nine eighty seven point five. आपको चाहिए तो ये ऊपर भी रुपीज लिख दो, लिख ही दो, चाहिए तो मत करो, ये यहाँ पे लिख ही दो, ठीक है, ताकि यूनिट्स के मार्क्स आपके न जाएं। ये इसका पूरा सोल्यूशन है। बिल्कुल भी मत सोचो डिफिकल्ट है, because मैंने आपको पूरा कंपैरिजन करके बताया कि क्यों एक्स्ट्रा कॉलम आया तो फॉर्मूला चेंज हुआ। डी के जगह पे ही ये आ रहा है, ऐसा नहीं कि कुछ नया इन्वेंट किया गया है, बट आपका जो एक्चुअल कैलकुलेशन है वो इससे सिंपल हो जाता है, ठीक है। आपको ऐसा लग रहा होगा नहीं होता, but real life problem solve करोगे तो Step Deviation Method से it becomes much easier to solve, ठीक है। चलो वीडियो पॉज करो, इसको कॉपी करो फटाफट से। ये इसका फर्स्ट पार्ट है, कर लिया कॉपी, एंड ये इसका सेकंड पार्ट है। डन, कैलकुलेशन मिस्टेक मत करना। ये है इसका पूरा सोल्यूशन। आगे बढ़ते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन में दिया है the following table gives the information of frequency distribution of weekly wages of 150 workers of a company. एक टेबल दिया है, 150 वर्कर्स हैं, तो नंबर ऑफ वर्कर्स का जब टोटल करेंगे उसका आंसर पहले से दिया हुआ है, ठीक है, क्रॉस चेक कर लेना। Find the mean of the weekly wages by Step Deviation Method. अभी आपको सिखाया मैंने Step Deviation Method, बस वही यूज करना है। लेकिन यहाँ पे एक कैच है, यहाँ पे कितने कॉलम्स बनेंगे? Step Deviation Method M S Dhoni मतलब 6 बनेंगे, लेकिन रोज कितने बनेंगे काउंट करो यहाँ पे, 1 2 3 4 5, तो 6 रोज बनेंगे। जब आप 6 रोज बनाएंगे ना तो जो वैल्यूज होंगी उसकी 1 2 3 4, 4 ही होंगी। जब Assumed Mean निकालेंगे तो आपको प्रॉब्लम आएगा कि बीच वाला वैल्यू कौन सा होगा। जो क्लास मार्क निकालेंगे वो इधर वाला क्लास मार्क लेंगे कि इधर वाला लेंगे, ठीक है।
कौन सा भी ले सकते हैं। एक बार आप ये वाला क्लास मार्क लेके ट्राई करना और एक बार ये वाला। इसका क्लास मार्क निकलेगा ना two thousand divide by two thousand plus three thousand divide by two, ठीक है। तो एक बार वो लेके देख लो, एक बार इसका क्लास मार्क लेके देख लो, लेकिन हर एक बच्चे को खुद से ट्राई करना है। आंसर अलग आ रहा है, टेंशन मत लो, टेक्स्ट बुक में पीछे चेक करना, आपका जो आंसर है दोनों तरफ से दिया हुआ है। चलो करो वीडियो पॉज और शुरू करो सॉल्व करना। जिन बच्चों ने खुद से किया उनको ऐसे आया होगा, क्लास में फंड लिख दिया और फ्रीक्वेंसी में नंबर ऑफ वर्कर्स लिख दिए। फंड की क्लासेस यहाँ पे लिख दी, क्लास मार्क यहाँ पे निकाला, क्या आएगा thousand plus two thousand divide by two, thousand plus two thousand मतलब थ्री थाउजेंड, थ्री थाउजेंड को टू से डिवाइड करोगे तो आएगा फिफ्टीन हंड्रेड। वैसे ही इसको ऐड करके आएगा फाइव थाउजेंड, डिवाइड बाय टू करोगे तो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, इधर आएगा थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड, इधर आएगा फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। मैंने इसको Assumed Mean लिया, आप इसको भी ले सकते हो, आंसर करेक्ट मिलेगा, ठीक है। फिर डी आई निकालोगे, यू आई निकालोगे which is D I upon G. ये मैंने आपके रेफरेंस के लिए लिखा है। डी आई अपॉन जी कितना है थाउजेंड। देखो यहाँ पे विड्थ कितना है two thousand minus thousand which is thousand, three thousand minus two thousand thousand, तो जी हर जगह थाउजेंड है। यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करके यू आई की वैल्यू निकाल ली, फ्रीक्वेंसी फ्री में दिया गया था। लास्ट वाला column is multiplication of this and this, twenty five into minus one minus twenty five, ये सब किया, ऐड किया और नेक्स्ट स्टेप में summation F I U I upon summation F I लिखा, वो किसका वैल्यू है यू बार का। ये सॉल्व करके इसका वैल्यू निकाला रफ वर्क में से। देख लो यहाँ पे फाइव सेवनटीन जार और five thirty jar, seventeen divide by three किया है मैंने, थर्टी नहीं, इसलिए यहाँ पे अगर फाइव पॉइंट सिक्स सिक्स आंसर है, ठीक है, तो जब मैं थर्टी लिखूंगा नीचे तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव सिक्स सिक्स, और उसको अगर मुझे दो डेसिमल में लिखना है सर तो ये सिक्स फ्री में नहीं भागेगा because five से बड़ा है, तो ये सिक्स बन जाएगा सेवन, तो आएगा पॉइंट फाइव सेवन। ओके, समझा कैलकुलेशन? अगर नहीं समझता है तो सेवनटीन डिवाइड बाय थर्टी कर लो भाई, ठीक है, वो भी चलेगा। फिर Mean एक्स बार का फॉर्मूला है A plus U bar G, value substitute किया और आपको आंसर आया थ्री जीरो सेवन जीरो, तो लिख दिया the mean of weekly wages is rupees three zero seven zero. Okay, जिन बच्चों ने ये Assumed Mean लिया है उसका आंसर अलग आएगा, वो पीछे दिया हुआ है, वो भी देख लेना, ठीक है। अच्छे से देखो कहाँ पे मिस्टेक किया आपने ये मेथड में, बहुत अपॉर्चुनिटी मिलेगा यहाँ पे मिस्टेक करने का, चेक कर लो। जिन्होंने ये Assumed Mean लिया है उनका आंसर थोड़ा अलग आएगा, टेक्स्ट बुक में पीछे चेक कर लो, वही आंसर मिलना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे देख लो क्वेश्चन नंबर सिक्स में दो आंसर दिए हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव में भी दो आंसर दिए हैं, because Assumed Mean आप अलग ले सकते हो, दोनों आंसर आपको करेक्ट मिलेंगे। ओके, तो Practice Set 6.1 के Lecture 2 में मैंने आपको आज क्या कराया, question number two, three, four, five and six, and इसी के साथ हमारा Practice Set 6.1 यहाँ पे होता है खत्म। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस सेट है, इनफैक्ट ये चैप्टर ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है because ये ईजी है, इसमें बहुत ही कम ट्रिकी क्वेश्चंस है और इसका वेटेज भी ज्यादा है, इसलिए ये बहुत अच्छे से करना है आपको स्टैट्स, ठीक है। कोई भी बच्चा स्टैट्स सीख सकता है, इसमें कोई बेस की जरूरत नहीं है because मैंने आपको एकदम बेसिक से सिखाया।
तो आज का lecture यहीं पे खत्म करते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, टेलीग्राम सब जगह शेयर करें ताकि वो भी ये वीडियो देखे और चैनल को सपोर्ट करे और आपका चैनल और ज़्यादा आगे बढ़े। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू, नहीं किया है तो क्यों वेट कर रहे हो, कर लो सब्सक्राइब और उसके बाद जो बेल आइकन है उस पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आए और आप कोई भी इंपॉर्टेंट lecture मिस ना करें। कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। मैं हर एक कमेंट पे रिप्लाई नहीं कर पाता, लेकिन मैं कमेंट्स पढ़ता ज़रूर हूँ और आप जब कमेंट करते हैं मुझे पढ़कर बहुत खुशी होती है कि किसी बच्चे को ये समझ में आ रहा है और वो समझ के वो एग्जाम में मार्क्स ला पा रहा है। टेलीग्राम पे और इंस्टाग्राम पे हम सेम हैंडल से अवेलेबल है, Yogesh Sir's Backbenchers, वहाँ पे ज्वाइन कीजिए हमको और अपडेट्स के लिए। Thank you so much for watching this video.